शक्ति या ऊर्जा। किसी भी उद्योग में मशीनों को चलाने के लिए विद्युत शक्ति की आवश्यकता होती है। ये शक्ति ताप बिजली, कोयले से, जल विद्युत, बांधों से, पवन बिजली, सौर ऊर्जा, परमाणु ऊर्जा आदि से प्राप्त होती है। कोयला वज़न में काफ़ी भारी होता है। साथ ही कोयले से बनने वाले बिजली गृह के आसपास के क्षेत्र में कोयले से निकलने वाली राख एश से काफ़ी प्रदूषण होता है। कोयले का विकल्प है डीजल, लेकिन ये दोनों पर्यावरण की दृष्टि से प्रदूषणकारी हैं और जैसा कि आप जानते हैं कि ये प्रकृति में सीमित मात्रा में ही उपलब्ध हैं और समय के साथ साथ इनके खत्म हो जाने का डर है। इसलिए आजकल पर्यावरणीय दृष्टिकोण से ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोत भी तलाशे जाने लगे हैं, जैसे सौर ऊर्जा, पन बिजली, वायु ऊर्जा, कचरे से बिजली बनाना आदि। इनमें से सबसे किफ़ायती बिजली बांधों से बनने वाली जल विद्युत ऊर्जा, लेकिन बड़े बांधों से बहुमूल्य वन और खेतीहर ज़मीन डूब जाती है और कई गाँव उजड़ जाते हैं। छोटे और मध्यम बाँध और पहाड़ी ढलानों पर बने बिजली संयंत्र इसके उचित विकल्प हो सकते हैं। जिन राज्यों व देश में विद्युत सतत व सस्ती मिलती है, वहाँ औद्योगिकरण की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं। यहाँ सतत का तात्पर्य किसी भी कारखाने में मशीन चलाने के लिए विद्युत 24 घंटे निर्बाध रूप से मिलते रहने से है। बाजार। किसी भी वस्तु के उत्पादन के बाद उसकी बाजार में खपत होती है, अतः सभी उत्पादों को बाजार तक ले जाना होता है। साथ ही लगातार बदलते हुए बाजार के स्वरूप भी उद्योग को स्थापित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। बाजार से तात्पर्य केवल परिवहन खर्च कम करने से नहीं है, बल्कि बाजार में नए नए उत्पादों की खपत के साथ साथ लोगों का उत्पादों के प्रति रुझान बनाए रखने के लिए वस्तुओं का आकर्षक होना एवं गुणवत्ता महत्वपूर्ण हो गई है। साथ ही मानक बाजार की भी ज़रूरत होती है, जिससे दुनिया भर में ज़्यादा से ज़्यादा लोग एक तरह के उत्पाद की मांग करें, अर्थात लोगों की सोच, रुचि व खपत में समरूपता हो। पिछले 25 वर्षों के दौरान मोबाइल के उदाहरण से उसे समझा जा सकता है कि शुरुआती दौर में 1990 से इक्यानवे में बहुत ही कम कंपनियाँ मोबाइल बनाती थी तथा मोबाइल भी कम लोगों के पास होता था, क्योंकि लोगों की पहुँच कम थी। आज बहुतेरी कंपनियाँ मोबाइल बनाती हैं। बाजारों की प्रतिस्पर्धा में अपने आप को बनाए रखने के लिए कंपनियाँ अपने नए फीचर के साथ अलग अलग आकार, डिज़ाइन, सस्ते मूल्य पर मोबाइल बाजार में लाती हैं, जिससे वे ग्राहकों का आकर्षण अपनी ओर कर सके तथा बाजार में अपने को पुनः स्थापित कर सके।
श्रम। उद्योगों में काम करने के लिए कुशल और प्रशिक्षित मजदूरों की आवश्यकता होती है। साथ ही कुछ कुशल मैनेजर, वैज्ञानिक, कंप्यूटर प्रोग्रामर आदि की ज़रूरत होती है। औद्योगिकरण की यह भी ज़रूरत है कि कुछ लोग लीक से हटकर सोचें नई नई चीज़ों की खोज करें, समस्याओं के नए हल खोजते रहें, अर्थात लोग सृजनशील और भीड़ से हटकर सोचने वाले बने। विकासशील देशों में मजदूरों की समस्या बहुत भिन्न रूप में है। सघन जनसंख्या वाले देशों में बेकारी की समस्या गंभीर है, अतः वे सस्ते में काम करने के लिए तैयार हो जाते हैं, लेकिन उनमें कुशलता की कमी होती है। वे अधिकांशतः अशिक्षित होते हैं और आधुनिक उद्योगों की ज़रूरतों को पूरा करने में सक्षम नहीं होते। देश के कई कारीगरों को कुशलता हासिल करने के लिए विदेशों में ट्रेनिंग के लिए भेजना पड़ता है। रोज़गार के मामले में महत्वपूर्ण परिवर्तन यह हुआ है कि कंपनियों ने अब स्थायी मजदूर व कर्मचारी रखना कम कर दिया है और वे अस्थायी या ठेके पर मजदूर रखने लगे हैं या काम का आउटसोर्सिंग करने लगी हैं। इससे कंपनी की श्रम लागतों में काफ़ी बचत हो रही है। यह परिस्थिति यूरोप और अमेरिका के विकसित देशों की परिस्थितियों से बहुत भिन्न है। पूंजी। औद्योगिकरण के लिए सबसे महत्वपूर्ण ज़रूरत है पूंजी की। पूंजी उपलब्ध कराने के लिए कई संस्थाओं का स्थापित होना आवश्यक है, जैसे शेयर बाज़ार, बैंक और बीमा कंपनियाँ। इनके होने से किसी भी उद्योगपति को कारखाने लगाने के लिए ज़रूरी पूंजी उपलब्ध होती है। लोग अपना धन खाली और अनुपयोगी न रखें और उसे लाभ कमाने के लिए निवेश करें, इसके लिए बैंक जैसी संस्थाएँ ज़रूरी हैं। उद्योगों में व्यक्तिगत पूंजी केवल व्यापारिक तथा लाभ की दृष्टि से लगाई जाती है और इस प्रकार की पूंजी में उन्हीं स्थानों पर उद्योग स्थापित होते हैं जहाँ लाभ की संभावना लगभग निश्चित हो। जैसे मुंबई के कपड़ा उद्योगों में व्यक्तिगत पूंजी का आकर्षण इसी दृष्टिकोण से हुआ था। विदेशी व्यक्तिगत पूंजी भी इसी लक्ष्य से उद्योगों में लगाई जाती है। इसके विपरीत सरकारी पूंजी निवेश केवल आर्थिक लाभ को ध्यान में रखकर नहीं किया जाता है। पिछड़े हुए प्रदेशों के विकास तथा प्राकृतिक संपत्ति के उपयोग, संतुलित विकास को ध्यान में रखकर सरकारी पूंजी निवेश किया जाता है। भिलाई इस्पात संयंत्र इसका एक उदाहरण है। प्रौद्योगिकी। प्रौद्योगिकी जितनी आधुनिक होगी, उतना ही सहज एवं निम्न लागत पर ज़्यादा उत्पादन संभव हो सकेगा। विकसित देशों के पास आधुनिक प्रौद्योगिकी होने के कारण वहाँ औद्योगिकरण अधिक संभव हुआ है, जबकि विकासशील देशों में प्रौद्योगिकी के कम विकास से उद्योगों का कम विकास हुआ है।
इसके लिए नए नए अनुसंधान, नई तकनीकी का विकास आवश्यक है, जिससे ज़्यादा उत्पादन हो सके। जरा सोचें कि उच्च गुणवत्ता के लौह अयस्क से तो उच्च गुणवत्ता युक्त लोहा इस्पात का निर्माण किया जा सकता है, लेकिन कम गुणवत्ता वाले लौह अयस्क से उच्च गुणवत्ता के लौह इस्पात का उत्पादन किस प्रकार संभव होगा? यह नए अनुसंधान के द्वारा ही संभव हो सकता है। नई नई स्वचालित मशीनों के उपयोग से सर्वाधिक व गुणवत्तायुक्त उत्पादन हेतु प्रौद्योगिकी विकास व उसकी संभावनाओं को तलाशना महत्वपूर्ण हो गया है। दुनिया के अन्य देशों के बारे में सूचना के माध्यम से पता करना औद्योगिकरण में मददगार साबित होता है। आज कंपनियों में कई प्रतिस्पर्धा है, इसलिए यह जरूरी हो जाता है कि अत्यधिक व गुणवत्तायुक्त उत्पादन के लिए आधुनिक व नई तकनीक का उपयोग करें। इसके लिए कई कंपनियां नई तकनीक वाली कंपनियों के साथ मिलकर उत्पादन का काम करती हैं। उदाहरण के लिए भारत की हीरो कंपनी ने जापान की कंपनी होंडा के साथ मिलकर हीरो होंडा मोटरसाइकिल का उत्पादन शुरू किया।